दोस्तों जब इन लोग कोई नया फोन करेते हैं तो हमें चलाने में बहुत अच्छा लगता है क्योंकि हमारा फोन बहुत तेजी से वर्क करता है बहुत फास्ट वर्क करता है लेकिन दोस्तों जैसे जैसे हमारा फोन स्लो होते जाता है हमारा चलाने का बिल्कुल भी मन नि करता है क्योंकि call लगाएंगे तो भी phone hang होने लगता है कोई video देख रहे हैं तो भी phone hang होने लगता है अगर net on कर दिये और YouTube से video देखने लगे या Facebook चलाने लगे तो भी हमारा phone hang होने लगता है तो दोस्तो बिल्कुल भी phone चलाने का मन नहीं करता है मन तो करता है कि पटक दे phone तूठी जाए या बेच दे तो दोस्तो अगर आप भी इस परिशानी से गुजर रहे हैं और आपका भी phone slow हो गया है तो दोस्तो आप अपने phone में सिर्फ और सिर्फ एक setting को करके आप अपने phone को fast बना सकते हैं सिर्फ एक setting करना है और एक setting से आपका phone बिल्कुल fast हो जाएगा और दोस्तो यहाँ पर मैं आपको यह नहीं कहूंगा कि आप play store में जाएए और इस application को install कीजिए ऐसा मैं कुछ भी नहीं आपको कहने वाला हूँ क्योंकि आपको कोई कहता है कि आप इस application को install कीजिए आपका phone fast हो जाएगा तो ऐसा आप कुछ भी मत कीजिए क्योंकि किसी भी application को install करने से आपका phone fast नहीं हो सकता है यह मेरी guarantee है लेकिन दोस्तों आपको मैं आज एक ऐसा setting बताऊंगा जिस setting की मदद से आप अपने phone को बहुत ही fast कर सकते हैं दोस्तों अगर आप भी उस setting को जानना चाहते हैं और कैसे करना है तो आप इस video को देखते रहे हैं दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा request करूँगा कि अगर आप एक वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको रेट कलर में लिखाओगा सबस्क्राइब उस पर क्लिक करके आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक notification bell का option आ जाएगा उस पर भी क्लिक करके आप उसको on कर दिएगा ताकि मेरी जब भी कोई दूसरी वीडियो आए तो सबसे पहले आपको मिल जाए तो दोस्तों मेरा नाम है रविशेंकर पाठाक और आप देख रहे हैं my primary solution दोस्तों आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है बहुत ही असान सेटिंग है तो आपको सबसे पहले अपने फोन के सेटिंग में जाना है तो सेटिंग में जाने के बाद आपको चले जाना है नीचे नीचे जाएंगे तो आपको एक option मिलेगा अब आउट फोन का तो आपको इस पर क्लिक कर देना है अब दोस्तों यहाँ आपको नीचे जाना है और यहाँ मिलेगा build number का इस पर आपको 6-8 बार क्लिक करना है लागतार ऐसे अब जब आप 6-7 बार क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपका developer mode on हो जाएगा तो आपको simple back आजाना है और यहाँ पर देखेंगे तो नीचे अब आउट फोन के ऊपर एक option आजाएगा developer mode developer option तो इस पर आपको click करना है click करने के बाद दोस्तो आपको नीचे जाना है और नीचे जाने के बाद आपको थोड़ा सा scroll करना है और यहाँ पर देखेंगे window animation इसको आपको off कर देना है यहाँ पर फिर off कर देना है और इसको भी off कर देना है अब दोस्तो इतना करने के ब आप अपने फोन को यूज किजी, बिल्कुल आप अपने फोन को यूज करके देखिए, अभी यूज करके देखिए, आपका फोन जितना fast चल रहा था पहले, उससे दुगूना fast work करेगा, यह मेरी गरांटी है, आप करके देखिए, दोस्तो अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो प्रीज आप इस वीडियो को लाइक कर दिजे दोस्तों अगर आपका कोई सवाल और सुझाओ तो प्रीज आप में कमेंट करके जरूर बताइए अगर दोस्तों इसी तरह के वीडियो आप रोजाना देखना चाहते हैं तो जल्दी से चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बिल्कों भी आउन कर दीजिए थैंक यू सो मच